जाहिन दोस्तो वेलकम टू दर ड्रीम स्कोल आज गमारा टोपिक होगा पाइपन सिस्टन यानि की नलो टंकी जैसे कि हम लोग टाइम एंड वर्क की सिरीज कंप्लीट कर चुके हैं तो यदि किसी ने टाइम एंड वर्क की कंप्लीट सिरीज अभी तक नहीं देखी वो जाकर के पहले टाइम एंड वर्क की पूरी सिरीज देख लें क्योंकि कंसेप्स दोनों के सेम है ठीक है अब हम यहां पर कुछ सीखते हैं पाइपन सिस्टन के बारे में यह देखिए सबोस्ट आप लोग टंकी लेने गई है पानी की तो बेसिक प्रेयरिटी जो हो की ठीक है बेस सबसे पहले आप क्या देखोगे आप देखोगे कैपैसिटी ठीक है कि उसकी छमता कितनी होगी क्योंकि जितनी चमता होगी उतने की तो मात्रम आप ले क्या होगे 500 लेटर में ले आए या फिर 1500 लेटर में ले आए जितनी के आपकी रिकोईर्मेंट होगी फिर आप क्या कर करोगे वो निकालना तो है ही अब जरूरी नहीं आप एक ही आउटलेट पाइप लगा आप दो भी लगा सकते हो आप तीन भी लगा सकते हो डिपेंड करता है आपकी रिक्वाइर्मेंट किनी है तो दूसरा यहां से कोश्चन बना हमारा कि टंकी कितने समय में खाली हो ठीक है उसके बाद आपने स्टोल की आउटलेट पाइप लगा दिये लेकिन अब भरने के लिए भी तो कुस्ना कुछ चीए ठीक है तो आपको इलेट पाइप की भी जोड़त पड़ेगी आप यहां पे इलेट पाइप भी लगा होगी ठीक है जिससे वाटर इन होगा इसम सेम कंडिशन है आप एक इनलेट पाइप लगा सकते हो आप दो इनलेट पाइप लगा सकते हो जितनी आपको रिकोर्यमेंट है जितनी आप जल्दी भरना चाहरे हो उतना तो सेम यहां से तीसरा कोश्चन मन जाता है कि टंकी को भरने में कितना समय लगेगा ठीक है ना प्रेटर आप आसानी से कर सकते हैं क्योंकि इसके अलावा इसमें कोश्चन नहीं बनते या तो कोश्चन मनेगा कि टंकी की छंता ग्याद करें या कोश्चन मनेगा कि कितने समय में खाली हो रही है या कोश्चन मनेगा कितने समय में भर रही है ठीक है यही बेसिक बात है घू में क्या करा है दो पाइप A और B एक टैंक को करम से 20 मिनिट और 30 मिनिट में भर सकते हैं ठीक है यदि दोनों पाइप एक साथ खोले जाते हैं तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा अब मैं इमान के चल रहा हूं कि आपने टाइम एंड वर्क की कम्प्लीट सीरीज देख होगी तो आपको उस बात की नॉलिज होगी ठीक है उसी का कंसेप्ट में यहां पर अप्लाई कर रहा हूं नहीं देखिया तो पूरी वीडियो की जो प्लेलिस्ट है वो आप जाकर देख लो अच्छे से अब देखो एक नल है वो टंकी को 20 मिनिट में भर रहा है देखो मैं यहां पे प्लस का सिंबल लगा लेता हूं प्लस से डिनोट कर लेता हूं इस प्लस का मतलब कुछ नहीं है बस मुझे यह पता चलता रहेगा कि यह जवाला नल है यह भर रहा है यह भरने का काम कर रहा है ठीक है दूसरा नल जो है वो टंकी को 30 मिनिट में भर रहा है ठीक है अब इसके बाद हम क्या करते हो थे time and work में? LCM लेते हो थे, same condition हम यहाँ पर भी करेंगे, LCM ले लिया, 20 तिया 60 और 30 दुनी 60, ठीक है? डिवाइड कर लेते हैं, अब देखो यह क्या बात आई है, जैसे कि हमने समय और कारे में सीख चुके हैं, यह तो समय ही होता है, ठीक है? यह तो समय ही होता है, पूरा समय जितना होगा, यह जो बीच वाली value होती है न, यह होती है टंकी की छमता, जैसे वहाँ इस बीच वाली value वो क्या कहते थे हैं? पूरा कारे कहते थे थे न, सब्सक्राइब जब एक साथ खोल दिया यह तीन पानी भर रहा है यह लग अलग अलग दोनों को एक साथ खोल दो तुम तो हम कहा देंगे तो पाँच पानी भर देंगे जी जब एक साथ खोलेंगे सवाल ने पूछा है कि टंकी को भरने में कितना समय लगेगा यहनी 60 unit की टंकी है मेरी अब time निकाल लूँगा समय निकाल लूँगा मैं ठीक है total काम कितना करना है देखो इसे काम भी कह सकते हो आप और टंकी की capacity भी कह सकते हो तो हम क्या लिख देंगे इसे 12,5,60 यानि total 60 minute का समय लगेगा इस टंकी को भरने में minute दी हुई है न सवाल में अगर मैंने कहीं गलती से गंटे बोल दिया हो तो consider कर ले न minute दी हुई है ठीक है तो 12 minute में पूरी टंकी भर जाएगी समझ आ गई होगी आपके पास टू कोपी जैसे आपने अभी तक करा है time and work में वही चीज है बिल्कुल ठीक है next question देखो भी आप ये देखो इसका solution करने जा रहे हैं एक टंकी को 5 गंटे में pipe द्वारा पानी से भरा जा सकता है और इसे 4 गंटे में दूसरे pipe से खाली किया जा सकता है बहुत बढ़ी है अब देखो इस भी बात को लिख रहा हूँ मैं आगे बाद में पढ़ेंगे एक pipe है कोई भी है ये माल लो तो वो 5 गंटे में भर रहा है किसी टंकी को मैं प्लस का निसान लगा देता हूँ और दूसरा pipe है B वो क्या कर रहा है उसे 4 गंटे में खाली कर देता है देखो खाली में माइनिस कर दिया पता चलिए ना यहां से ये भरने वाला ये खाली करने वाला ठीक है यदि टंकी भर जाने पर दोनों pipe को खोल दिया जाता है तो उसे खाली करने में कितना समय लगेगा बहुत बढ़िया सबसे पहले तो जो आता है हमें वो कर लेते हैं भाई LCM IA 20 ठीक है पांट चोग 20 और 4 पंजे 20 ठीक है इस बात को समझ लो के मेरी टंकी जो है ना इस यूनिट की है अब यूनिट दी नहीं आप जो मर्जी माल लो इसे कहलो 20 लिटर की है ठीक है जो पहले वाला है वो एक गंटे में 4 यूनिट पानी भर सकता है जो दूसरे वाला है वो एक गंटे में 5 यूनिट पानी निकाल सकता है आप इस बात को यहां समझो मैं टंकी होना देता हूँ आप लोग के लिए यहां से पानी निकल रहा है और यहां से पानी भर रहा है ठीक है? यह भरने वाला है और यह निकलने वाला है अब आप देखो सवाल लगा है कि टंकी भरी हुई है तंकी भरी पढ़ी है विल्कुल उपड़ था ठीक उसने कहा दोनो नल एक साथ चला दिये ठीक है अब देखो जब मैं दोनो नल एक साथ चला दूँगा इस वाले ने तो चार यूनिट पानी भरा उसी समय में ठीक है और इस वाले ने पांच निकाल दिया इसका मतलब हर एक यूनिट पानी बहार निकाल रहे हैं कि नहीं निकाल रहे हैं यह आप बता दो हर गंटे एक यूनिट पानी बहार निकाल रहे हैं कि नहीं निकाल रहे हैं यह चार भर रहा है यह पांच निकाल रहा है ये चार भर रहा है ये पांच निकाल रहा है तो हर गंटे एक यूनिट पानी बाहर निकलेगा के नहीं निकलेगा इसने चार भरा इसने पांच बाहर निकाल दिया पांच कहां से बाहर निकाल ला होगा तंकी की capacity है 20 unit की पूरी तंकी जो है और एक गंटे में एक unit पानी बहार निकाल रहे हैं तो भाग कर देंगे एक से तो हमें पता चल जाएगा कि कुल मिला के 20 गंटे लगने वाले हैं 20 गंटे लगने वाले हैं तंकी को खाली होने में ठीक है 20 गंटे में पूरी तंकी खाली हो जाएगी and this is your answer option number C अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं यह है हमारा question number 3 यहाँ पर देखते हैं कैसा सवाल है क्या बोल गाए है यह कह रहा है एक pipe A यह A है यह B है ठीक है यह Google बाबाने कर दिया होगा थोड़ी जी गलती बाबा जी होने कुछ कह भी नहीं सकते ठीक है दो pipe A और B क्रम से 60 मिनट और 72 मिनट में एक टंकी भर सकते हैं इसे खाली करने के लिए टंकी के तल में एक तीसरा pipe है अच्छा तीन pipe है इस बार बाई आप इसे टंकी लिखतो बताया ना मैंने भी Google वाबा तो उन्हें कुछ कहा नहीं सकते हुई है टंकी खाली कर सकता है ठीक है यह टंकी लिखा हुआ है अब देखो A जो है वो 60 मिनट में किसी भी टंकी को भर रहा है ठीक है वहीं पर जो दूसरा है B वो क्या कर रहा है कि वो 75 मिनट में टंकी भर रहा है ठीक है उसने का एक पाइप निकालने माला भी है ठीक है एक निकालने माला भी है और जब तीनों को एक साथ खोल दिया ना A भी भरेगा B भी भरेगा लेकिन C हो गया निकालने माला तो माइनस लिग दिया वही मैंने ध्यान लगना अब इन्हें टोटल लग रही है वही 50 मिनट ठीक है अब इन्हें टोटल कितनी लग रही है 50 मिनट मैं ले लूँगा LCM LCM बोलो कितना ले ले 300 ले लेते हैं LCM ठीक है 300 LCM हम ले लेते हैं यहां पर देखो 60 से भाग करूँगा तो कितना आगया 5 75 से भाग कर दिया तो कितना आगया 4 और 50 से भाग कर दिया तो कितना आगया 6 अब ध्यान दो मेरे भाई उसने कहा कितने समय में अकेले तीसरा पाइप टंकी खाली कर सकता है देखो जो A है ना वो एक मिनिट में भर रहा है पांच मिनिट ठीक जो B है वो एक मिनिट में भर रहा है चार यूनिट और जब ये तीनों एक साथ खोल दिये ना तो ये एक मिनिट में भर रहे हैं 6 यूनिट अब आप ये देखो ये दोनों मिलके 9 भर सकते हैं जब मिल गए तो 9 भर देंगे ना लेकिन तीसरे के आथती केवल 6 रह गया पानी अब 3 कहा गया इन दो की चमता हैं उन्हें 9 भर दिया लेकिन जब तीसरा भी इनके साथ में खोल दिया तो कुल पानी 6 भरा जा रहा है 3 यूनिट पानी का गया तो हम कहतेंगे कि C जो है न वो हर मिनिट में 3 यूनिट पानी बहार निकाल रहा है ठीक है? हर मिनिट में तीन यूनिट पानी बहार निकाल रहा है यानि तीसरे नल की छमता हमें पता चल गई उसकी कैपेसिटी हमें पता चल गई और अब तो कोश्चन में कुछ बचा ही नहीं है टाइम निकालना होगा कि इस नल को सवाल लेका ना इस नल को नल की capacity है 300 इस नल को 30 पाइप कितने समय में खाली कर देगा 30 पाइप 1 मिनिट में निकाल सकता है 3 तो टोटल उसे कितना लगा 100 मिनिट का समय लगा 100 मिनिट में टंकी खाली कहीं है क्या option यह रहा B 100 मिनिट ठीक है आई होप अच्छे से समझाया होगा आपको यह चलता है question number 4 की और question number 4 देखो एक टैंक को pipe A द्वारा 2 गंटे में और pipe B और pipe B को 6 गंटे में भरा जा सकता है ठीक है सुभा 10 बजे pipe A खोला गया यदि pipe B को 11 बजे खोला जाता है तो टैंक को किस समय भरा जाएगा ठीक है यह देखो एक है नल A यह भर रहा है यह दो गंटे में भर देता है पूरी टंकी को एक नल है B यह भर देता है 6 गंटे में ठीक है LCM ले लिया हमने 6 ही ले लेते हैं 2 तिया 6 और 6 इकम 6 ठीक है अब देखो उसने क्या कहा कि जो पहले वाला है ना एनल उसे सुबह 10 बजे खोल दिया और दूसरे वालों को 11 बजे खोल ला इसका मतलब 10 से 11 तक एक गंटा तो यह अकेला ही चला होगा एक गंटा एक गंटे में 3 पानी बर देगा पूरी टंकी की कैपसिटी में मेरी 6 की है एक गंटे में 3 पानी बर देगा अब 11 बजे बी भी खुल गया इसका मतलब है 11 बजे के बाद में यह दोनों काम करना स्टार्ट कर देंगे ठीक है और दोनों एक गंटे में कितना कर देंगे 4 तो मैं यह कहतूँगा कि सेस नल को भरने में कितना समय लगेगा सेस टंकी को भरने में सोरी नल बोल रहा हूँ मैं सेस टंकी को देखो सेस टंकी की छमता कितनी है 3 है और यह एक गंटे में कितना भरने है 4 यानि कि 4 बटे 3 गंटे लग गए 4 बटे 3 गंटे लग गए 11 बजे के बाद में ठीक है अब इस घंटों को आप मिन्टों में बना सकते हो कैसे बना सकते हो 60 से गुना कर दो ठीक है तो 15 चोके 60 और 15 में 3 की गुना कर दी 15 थी 45 यानि के 11 बजे के बाद 45 मिनट और लगेंगे मुझे टंकी पूरी भर जाएगी 11 बजे के बाद 45 मिनट ओड लगेगी 11 बज गए 45 ओड जोड देंगे तो कितना हो जाएगा 11.45 और सुबह का ही समय होगा Option number C is your answer ठीक है 11.45 पे टंकी भर जाएगी देखते हैं Question number 5 2 पाइप X और Y एक टंकी भर करम से 24 मिनट और 32 मिनट अब भर सकते हैं यदि दोनों पाइप को एक साथ कोल दिया जाता है तो कितने समय बाद और उत्तर देना है मिन्टों में कितने समय बाद ब्रैकेट में लिखा है मिन्टों में Y को बंद कर देना चाहिए ताकि टैंक 18 मिनट में भर जाए अब देखो ध्यान दू 2 पाइप है एक X है एक Y है ठीक है X किसी टंकी को 24 मिनट में भर सकता है भर सकता है तो मैं पुलस का सिंबल दिनोट कर लेता हूँ और Y उसी टंकी को 32 मिनट में भर सकता है यह मैंने 32 का सिम्ब्ल डिनोट कर लिए. ठीक है. अब मुझे लेना है इन दोनों का ELSEUM. मैं ELSEUM ले लेता हूं यहां पर छान में. अब देखते हैं छान में से छान में को भाग करते हैं 24 से तो 24 चौके छान में और छान में को भाग करते हैं 32 से 1232 चान है ठीक है उसने क्या कहा कि यदि दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए अब धियान रखना ठोड़ा सा जब एक साथ दोनों पाइप खोल ले हैं तो यह भर सकते हैं साथ हाला कि मुझे भी इसकी कोई जरूत नहीं है आप देखो दोनों को एक साथ खोल दिया जाता है तो कितने समय बाद Y को बंद कर देना चाहिए ताकि टैंक 18 मिनिट में भर जाए अब यहां से एक बात समझो इसको रब कर लें थोड़ा सा इसकी साथ की अभी कोई एसरच रिक्वाइर्मेंट है नहीं ठीक है यहां देखो उसने क्या कहा कि Y को न बंद कर दिया और टंकी को 18 मिनिट पर बरना है इसका मतलब जो एक्स होगा वो तो लगातार 18 मिनिट तक काम करेगा वो तो रुकने वाला है नहीं वो तो चलता ही रहेगा 18 मिनिट पूरा ही भर के रुकेगा तो गुणा कर लेते हैं 8.32 और 4.32 यानि कि A अकेले 72 पानी भर देगा था कितना बान में हम कह रहे हैं 72 तो A ही भर देगा 18 मिनिट में तो B कितना भरेगा तो आप बोल दोगे कि B को 24 भरना है B वो रहा हूं sorry Y ठीक है अब पहले Y का समय निकाल लो कि Y को कितना समय लग जाएगा ये 24 भरने में 24 भरने में Y को कितना समय लगेगा Y एक मिनिट में भर रहा है 3 तो 8 या 24 इसका मतलब है कि Y को 8 मिनिट का समय लगेगा ये 24 भरने में सवाल ने ये कहा तो कितने समय बाद Y को बंद कर दे मैं ये कह रहा हूं कि तुम 8 मिनिट बाद Y को बंद कर दो इस सवाल को एक पर सुरू से आप देखो X किसी टंकी को भर सकता है 24 मिनिट में Y भर सकता है 32 में मैंने LCM लिए च्षाण में ये च्षाण में टंकी की समता हुई सवाल कह रहा है टंकी 18 मिनिट में भरनी है दोनों पाई भूद ने खोल दिये और Y को करना है बंद कुछ समय के बाद Y को करना है बंद ताकि 18 मिनिट में बर जा इसका मतलब है X तो लगातार 18 मिनिट तक चलता ही रहेगा X अकेला कितना पानी भर देगा तो आप बोलोगे 72 भर देगा मैंने का टंकी की 16 शाण में है 72 X ने भर दिया तो 24 Y ने बरा होगा तो मैं यही निकाल रहा हूँ कि Y ने कितने समय में 24 भर दिया होगा यह पने टाइमेंट मर्क में किया है ऐसा कॉस्चन हमने बाकी दुबरा आप आपने यहां पे नलो टंकी में कर लिया अब यह परफेक्ट हो जाना चाहिए अच्छे से And this is your practice question यह आपको practice करना है ठीक है इसको attempt करना है Attempt करने के बाद comment box में करना इसका answer ठीक Okay then this is the end of this video And thanks for watching